Hello everyone, welcome to success with Rai academy. Computer awareness computer awareness में आज आपका part 7 है, जो हम 1600 क्वेश्चन की सीरीज़ चला रहे हैं और ये सभी क्वेश्चन पिछले ईयर यानी कि पिछले वर्षों में पूछे गए क्वेश्चनों का समूह है और सभी S B I, I B P S, NABARD, L I C, R B I या एस एस सी, इन सब एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। उन्हीं को पार्ट में डिवाइड करके आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। इससे पहले जो छः पार्ट बनाए गए हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे वहां से देख सकते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप एक शब्द टाइप करते हैं जो वर्ड डिक्शनरी में नहीं है तो उस शब्द के नीचे किस रंग की अंडरलाइन दिखाई देती है? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, लाल रंग की। जब आपकी स्पेलिंग गलत हो जाती है या फिर वो वर्ड डिक्शनरी में नहीं है तो भी वो रेड कलर की लाइन को शो कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्विक एक्सेस टूल बार के ऊपर जो बटन होता है आपके रिसेंट कमांड या एक्शन, एक्शन आपको कैंसिल करने देता है, उसे क्या कहते हैं? उसे अंडू कहते हैं, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है थर्ड नंबर, एक्सेल में सेट ऑफ कैरेक्टर्स जिसमें एक अक्षर, एक हाइफन या स्पेस होता है उसे क्या माना जाता है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, टेक्स्ट, उसे टेक्स्ट माना जाता है। फोर्थ क्वेश्चन पर देखते हैं, डैश सॉफ्टवेयर प्रयोक्ता को डाटा की पंक्तियों और कॉलमों का परिकलन करने देता है। इसका राइट आंसर होगा डी, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर प्रयोक्ता को डाटा की पंक्तियों और कॉलमों का परिकलन करने देता है। फिफ्थ क्वेश्चन है, एक लग, डैश लगभग एक बिलियन मेमोरी लोकेशंस रिप्रेजेंट करता है। इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, गीगाबाइट। एक गीगाबाइट लगभग एक बिलियन मेमोरी लोकेशन रिप्रेजेंट करता है। सिक्स्थ नंबर है, सेल दो या अधिक चुने हुए सेल्स को कंबाइंड कर एक सिंगल सेल क्रिएट करता है, उसे क्या कहते हैं? उसे मर्जिंग कहते हैं। Second option right answer. Next है seventh number, operating system, operating system सर्वाधिक प्रचलित डैश सॉफ्टवेयर है। इसका राइट आंसर होगा सिस्टम सॉफ्टवेयर। ऑपरेटिंग सिस्टम सर्वाधिक प्रचलित सिस्टम, सिस्टम सॉफ्टवेयर है।
नेक्स्ट है एट्थ नंबर, जब आप माउस के बाएं बटन को जल्दी जल्दी दो बार दबाते हैं और छोड़ते हैं तब आप क्या करते हैं? ऑप्शंस देख लेते हैं। तब आप डबल क्लिकिंग करते हैं, यानी कि C option right answer. Next है, वर्कशीट पर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइनें होती हैं जिन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें ग्रिड लाइंस कहा जाता है, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है टेंथ नंबर, किसी डॉक्यूमेंट में से एक गलत कैरेक्टर डिलीट करने हेतु इंसर्शन पॉइंट के दाएं इरेज करने के लिए क्या किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, डिलीट की प्रेस करना होता है। नेक्स्ट है इलेवेंथ नंबर, स्लाइड लेआउट चुनने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा लेआउट गैलरी का प्रयोग किया जाता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। ट्वेल्थ नंबर है, सेव्ड डॉक्यूमेंट को कहा जाता है, यानी कि क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा फाइल। सेव्ड डॉक्यूमेंट को फाइल कहा जाता है। थर्टीन नंबर है, डैश एक साथ कनेक्टेड कंप्यूटर्स और डिवाइसों, डिवाइसेस का एक कलेक्शन है। इसका राइट आंसर होगा नेटवर्क। नेटवर्क एक साथ कनेक्टेड कंप्यूटर्स और डिवाइसेस का एक कलेक्शन है। फोर्टीन्थ नंबर है, सब टोटल्स कमांड के साथ प्रयुक्त most common sum total dash function है जिसे प्रत्येक बार कंट्रोल फील्ड के बदलने पर एक्सेल का योग डिस्प्ले करता है। इसका राइट आंसर होगा B option sum. Sum total commands के साथ प्रयुक्त most common sum total sum function है जिसे प्रत्येक बार कंट्रोल फील्ड के बदलने पर एक्सेल एक योग डिस्प्ले करता है। फिफ्टींथ नंबर है, टेक्स्ट या कंटेंट पर अप्लाइड एक विशेष दृश्य श्रव्य इफेक्ट होता है। इसका राइट आंसर होगा एनिमेशन, यानी कि A first option. Animation text या कंटेंट पर अप्लाइड एक विशेष दृश्य श्रव्य इफेक्ट होता है। सिक्सटींथ नंबर है, जिसे वेब भी कहा, अ, कहते हैं, में कई बिलियन डॉक्यूमेंट होते हैं, उसे क्या कहते हैं? उसे वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि डब्ल्यू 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 डॉट जो हम लोग यूज़ करते हैं नेट में, उस, वही है ये वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि A option right answer. Seventeenth number है, मेनू में डैश का लिस्ट होता है। इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन कमांड। मेनू में कमांड का लिस्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एटीन्थ नंबर है, टेक्स्ट और फोल्डर नेम जैसी अंडरलाइन टेक्स्ट को क्या कहते हैं? इसका आंसर होगा ई ऑप्शन, इसमें आइकन नहीं होगा, हाइपरलिंक नहीं होगा, मेनू नहीं होगा और सोर्स ड्राइव नहीं होगा। नाइनटीन्थ नंबर है, कंप्यूटर चालू करते ही ऑपरेटिंग सिस्टम की लोडिंग को क्या कहते हैं? उसे बूटिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, एक टेक्स्ट है जिसे आप पेज के बॉटम में प्रिंट करते हैं। इसका राइट आंसर होगा फुट नोट, यानी कि सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। फुट नोट एक टेक्स्ट है जिसे आप वेब पेज के बॉटम में प्रिंट करते हैं। ट्वेंटी वन नंबर है, अन्य लोगों को वर्कशीट को प्रोटेक्ट से अनप्रोटेक्ट में परिवर्तित करने से रोकने के लिए आपको डैश क्रिएट करना चाहिए। इसका राइट आंसर होगा पासवर्ड। आप आजकल स्मार्टफोन में भी आप पासवर्ड यूज़ करते हैं ताकि आपके फ़ोन को आपकी गैर मौजूदगी में कोई ओपन ना कर सके। ट्वेंटी टू नंबर यानी कि बाईस नंबर है, वर्ल्ड में dash feature spelling, typing, capital capitalisation या ग्रामर की गलतियों को ऑटोमेटिकली सुधार देता है, मतलब कौन सुधार देता है? इसका राइट आंसर होगा डी, ऑटो करेक्ट। वर्ल्ड में auto correct feature spelling, typing, capitalisation या ग्रामर की गलतियों को सुधार देता है। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री नंबर, डैश सेल्स के कॉलम, पंक्ति या रेगुलेटर ग्रुप में दो या अधिक एडजस्टमेंट सेल्स की एक श्रृंखला होती है। इसका राइट आंसर होगा B option range. Range cells के कॉलम, पंक्ति या रेगुलेटर ग्रुप में दो या अधिक एडजस्टमेंट सेल की एक श्रृंखला होती है। ट्वेंटी फोर नंबर, चौबीस नंबर है, डैश को आप ऑब्जेक्ट्स में एक्सेस कर प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा A option default menu. Default menu को आप ऑब्जेक्ट्स में एक्सेस कर प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं। ट्वेंटी फाइव नंबर है, बार बार प्रयुक्त कमांडों को इजी एक्सेस उपलब्ध कौन कराता है? इसका राइट आंसर होगा B option quick access tool bar. Quick access tool bar बार बार प्रयुक्त कमांडों को इजी एक्सेस उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, आप जो टास्क कर रहे हैं उसके आधार पर अलग अलग शेप धारण कौन करता है? इसका राइट आंसर होगा माउस पॉइंटर, यानी कि सी ऑप्शन राइट आंसर है। ट्वेंटी सेवन नंबर है, एक्सेल सेल में टेक्स्ट को बाय डिफॉल्ट रखता है।
ऑप्शन देख लेते हैं। इसका राइट आंसर होगा A option, left alignment. Next question है ट्वेंटी एट, शॉर्टकट कीज के उपयोग से पैराग्राफ को सेंटर करने के लिए किस की का प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा कंट्रोल ई, यानी कि B option. Twenty ninth number है, कोई डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा कंट्रोल पी। नेक्स्ट है थर्टी नंबर, टाइप्ड कैरेक्टर्स का अपीयरेंस है। इसका राइट आंसर होगा B option, format typed characters का अपीयरेंस है। थर्टी वन नंबर है, जिस डिस्क में फाइल्स स्टोर किए होते हैं उस पर डैश एक नेम्ड लोकेशन होता है, यानी कि फोल्डर। जिस डिस्क में फाइल स्टोरेज किए होते हैं उस पर फोल्डर एक नेम्ड लोकेशन होता है। थर्टी टू नंबर है, बत्तीस नंबर, सारणी में एक पूरी पंक्ति चुनने के लिए क्या किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, सेल के बाएँ एड्स को क्लिक कीजिए तो वो पूरी पंक्ति सेलेक्ट हो जाती है। थर्टी थ्री नंबर है, डैश जिसे कंप्यूटर का ब्रेन भी कहा जाता है, सभी को पता होगा सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को कंप्यूटर का दिमाग यानी कि ब्रेन कहा जाता है। चौंतीस नंबर है, डैश ऐसे प्रतीक होते हैं जो किसी भी कैरेक्टर्स या कैरेक्टर के कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। इसका राइट आंसर होगा वाइल्ड कार्ड्स। वाइल्ड कार्ड्स ऐसे प्रतीक होते हैं जो किसी भी कैरेक्टर या कैरेक्टर्स को के कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। थर्टी फाइव नंबर है, आठ और फर्स्ट की स्ट्रिंग को क्या कहते हैं? इसे बाइट कहा जाता है। जीरो और वन इसे बाइट कहा जाता है। D option right answer. Thirty six number है, मेनू पर प्रत्येक, इसका राइट आंसर होगा डी, मेनू पर प्रत्येक कमांड एक विशिष्ट कार्य करता है। थर्टी सेवन नंबर है, डैश डॉक्यूमेंट को वर्ल्ड स्क्रीन पर छोटे आकार में डिस्प्ले करता है। ऑप्शंस को देख लेते हैं। इसका राइट आंसर होगा B option, print menu, print preview. Next है थर्टी एट नंबर, डैश का अर्थ है एक सही तथ्य को एक से अधिक जगह स्टोर करना। इसका राइट आंसर होगा रिडंडेंसी। थर्टी नाइन नंबर है, प्रेजेंटेशन को डैश भी कहते हैं। प्रेजेंटेशन को हम लोग स्लाइड शो भी कहते हैं। पावर पॉइंट में आप जब प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं तो आप उसे स्लाइड शो के माध्यम से दिखाते हैं।
फोर्टी नंबर है, स्लाइड शो व्यू में जब आप एक स्लाइड को राइट क्लिक करते हैं तब दिखने वाला मेनू एक शॉर्टकट मेनू होता है, यानी कि पॉपअप जो होता है वो एक शॉर्टकट मेनू होता है। फोर्टी वन नंबर है, एक से अधिक प्रोसेसर उपलब्ध होने के कारण इनपुट, आउटपुट एवं प्रोसेसिंग तीनों कार्यों के मध्य समन्वय रहता है। यह विशेषता किसकी है? यह विशेषता है मल्टी प्रोसेसिंग की, यानी कि ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। स्मार्ट कार्ड सामान्यतः किस प्रकार का कार्ड होता है? इसका राइट आंसर होगा B option, micro processor card. 43 number है, कंप्यूटर एक सॉफ्टवेयर क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा संगठन सर्वाधिक लोकप्रिय है? इसका राइट आंसर है माइक्रोसॉफ्ट। 44 नंबर है, पत्र या दस्तावेज को तैयार या टाइप करने के लिए कंप्यूटर पैकेज निम्नलिखित में से कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा Word, M S Word. 45 number है, कंप्यूटर में पावर सप्लाई सिस्टम में प्रयुक्त एस एम पी एस का क्या अर्थ है, यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है switch mode power supply. First option switch mode power supply. Next question पर आते हैं। 46 नंबर है, विभिन्न चौड़ाइयों और लंबाइयों वाले बार या लाइनों वाले कंप्यूटर रीडेबल कोड डैश क्या कहे जाते हैं? उन्हें बार कोड कहा जाता है, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। 47 नंबर है, एस क्यू एल का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका राइट आंसर होगा A option, structured query language, इसका राइट आंसर होगा A option. Forty eighth number है, ईमेल अटैचमेंट क्या होती है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, ईमेल संदेश के साथ भेजा गया किसी दूसरे प्रोग्राम में से एक पृथक डॉक्यूमेंट जब आप अटैच करते हैं तो उसे ईमेल अटैचमेंट कहा जाता है। फोर्टी नाइन्थ नंबर है, निम्नलिखित में से किन्हें ईमेल का लाभ माना जाता है? इसका राइट आंसर है ए, सुविधा, डिलीवरी की स्पीड और जनरलिटी। नेक्स्ट है फिफ्टी नंबर, ई कॉमर्स की कंपनियां, राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, इंटरनेट पर बिजनेस करती हैं। ये Computer Awareness का आज part 7 था। जो सिक्स पार्ट बनाए गए हैं वो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे वहां से देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।